हेलो एवरीवन, आज आपके लिए लेके आए हैं नया टॉपिक जिसका नाम है CONSERVATION OF PLANTS AND ANIMALS। Plant और एनिमल को कैसे सुरक्षित रखा जाए, ठीक है। ये 8 क्लास का चैप्टर है, ठीक है। तो इसमें अपन पढ़ते हैं आज। देखो, सबसे पहले है सिल्वीकल्चर। सिल्वीकल्चर क्या होता है? साइंस की ऐसी ब्रांच जिसके अंदर फॉरेस्ट्री का डेवलपमेंट और मैनेजमेंट की स्टडी करी जाती है, उसे क्या बोलते हैं? सिल्वीकल्चर। क्या बोलते हैं उसे? सिल्वीकल्चर, ठीक है। ऐसी ब्रांच साइंस की जिसके अंदर फॉरेस्ट्री की डेवलपमेंट और मैनेजमेंट की स्टडी की जाती है, उसे क्या बोलते हैं? सिल्वीकल्चर, ठीक है। अब देखो, जो फॉरेस्ट है वो हमारे लिए क्या इंपॉर्टेंस रोल प्ले करते हैं, है ना। तो उसमें सबसे पहले पढ़ते हैं इंपॉर्टेंस ऑफ फॉरेस्ट में कि important component of our environment, अपने एनवायरनमेंट का क्या है, इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है और क्या करता है, इकोलॉजिकल बैलेंस करता है। क्या करता है? इकोलॉजिकल बैलेंस बना के रखता है, ठीक है। इसके बाद में फॉरेस्ट जो है वो provide habitat to large number of plants. जो प्लांट्स है, बहुत सारे प्लांट्स और एनिमल्स को क्या करता है, रहने के लिए जगह प्रोवाइड करता है, हैबिटेट प्रोवाइड करता है, ठीक है। इसके बाद में जो फॉरेस्ट है वो सी ओ टू और ओ टू की कंसंट्रेशन को क्या करता है, मेंटेन करके रखता है। देखो, जैसे फोटोसिंथेसिस होता है ना, तो उसमें क्या होता है, सी ओ टू प्लांट क्या करते हैं, इनटेक करते हैं और ओ टू, अ, एक्सहेल करते हैं, ठीक है। तो उसमें क्या होता है, वो बैलेंस करते हैं, ओ टू और सी ओ टू का क्या करते हैं, बैलेंस करते हैं, ठीक है। इसके बाद में prevention of soil erosion and landslide. Landslide क्या होते हैं, जो बड़ी-बड़ी लैंड्स, अ, जो पहाड़ से जो बड़ी-बड़ी लैंड्स के, लैंड्स के, अ, पार्ट जो टूट जाते हैं उन्हें क्या बोलते हैं, लैंडस्लाइड बोलते हैं। और सॉइल इरोजन का मतलब होता है कि, अ, सॉइल का मिट्टी के साथ उड़ना, वो क्या होता है, सॉइल इरोजन, है ना। मिट्टी की हवा के साथ उड़ती है ना, उसे क्या बोलते हैं, सॉइल इरोजन, ठीक है। और क्या फॉसिल फ्यूल के फॉर्मेशन में भी क्या करते हैं, हेल्प करते हैं, ठीक है। जैसे जो फॉरेस्ट होते हैं, फॉरेस्ट के अंदर बहुत सारे एनिमल्स, प्लांट्स वगैरह होते हैं, तो ये क्या होते हैं, धीरे-धीरे प्रेशर से क्या होते हैं, प्र-, ज़मीन के नीचे दबते जाते हैं। तो ज़मीन के नीचे दबते जाते हैं और, अ, हजारों करोड़ों साल तक ज़मीन के अंदर दबते जाते हैं और क्या बन जाते हैं, वो फॉसिल फ्यूल में कन्वर्ट हो जाते हैं, ठीक है। फॉसिल फ्यूल भी किससे बनते हैं, फॉरेस्ट से बनते हैं, ठीक है। उसके बाद में अगला देखो, डिफॉरेस्टेशन। डिफॉरेस्टेशन क्या होता है, डिफॉरेस्टेशन का मतलब होता है cutting down of forestry. जो जंगल के जो प्लांट हैं उनका कट करना क्या होता है, डिफॉरेस्टेशन होता है, है ना। धीरे-धीरे जंगलों को काटा जा रहा है, वो क्या होता है, डिफॉरेस्टेशन होता है। और डिफॉरेस्टेशन करते क्यों है, क्यों किया जाता है डिफॉरेस्टेशन? डिफॉरेस्टेशन बहुत सारे कॉजेज होते हैं इसके। देखो क्या होता है, इंटेंसिव एग्रीकल्चर, बहुत ज़्यादा एग्रीकल्चर करने के लिए बहुत सारी ज़मीनें क्या करते हैं, वहाँ के प्लांट को हटा दिया जाता है और वहाँ पे क्या करते हैं, खेती करते हैं, तो वो क्या हो जाएगा, वो भी कॉजेज है डिफॉरेस्टेशन का। और construction of, uh, construction of dam, dam बना दिए जाते हैं, तो डैम की वजह से क्या होता है, बहुत सारा एरिया किसमें, पानी में डूब जाता है, तो वो एरिया क्या होगा, यूजलेस हो जाएगा, तो वो भी क्या होगा, construction of, uh, construction of dam भी क्या हो जाएगा, डिफॉरेस्टेशन का कॉजेज हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद में अर्बनाइजेशन का मतलब होता है बड़ी बड़ी सिटीज़ का फॉर्मेशन करना, जैसे, अ, फॉरेस्ट है तो उनको हटा के वहाँ पे घर बना दिए, तो वो क्या हो जाएगा, अर्बनाइजेशन, ठीक है। सिटीज़ का फॉर्मेशन, तो वो क्या हो जाएगा, अर्बनाइजेशन। उसके बाद में ओवर ग्राजिंग ऑफ एनिमल, जब एनिमल्स होते हैं, जो फार्म के जो एनिमल्स होते हैं वो क्या करते हैं, अ, बाहर ग्राजिंग करने जाते हैं, है ना, ग्रास खाने जाते हैं, तो वो क्या करते हैं, बहुत ज़्यादा ही क्या करते हैं, ग्रास को रूट तक, रूट समेत खा लेते हैं, तो वहाँ की जगह जो क्या हो जाएगी, वो प्लांट से लेस हो जाएगी, और इसी वजह से क्या होगा, उसमें डिफॉरेस्टेशन हो जाएगा, मतलब वहाँ का प्लांट हट जाएगा, तो वहाँ क्या हो जाएगी, वहाँ की ज़मीन डिफॉरेस्टेशन हो जाएगी, ठीक है। उसके बाद में अगला इफेक्ट ऑफ डिफॉरेस्टेशन, डिफॉरेस्टेशन के इफेक्ट क्या-क्या होते हैं, तो सबसे पहले इफेक्ट ऑन सॉइल। देखो डिफॉरेस्टेशन हो रहा है तो उसका सॉइल पे क्या इफेक्ट पड़ेगा, देखो बहुत सारे प्लांट्स हैं, उनकी जो रूट्स होती है वो क्या करती है, सॉइल के पार्टिकल को क्या करती है, टाइटली, अ, टाइटली, टाइटली होती है, है ना, अ, जो रूट होती है वो क्या करती है, इसको, अ, जो help in binding of soil particle क्या करती है, बाइंड करके रखती है, है ना, बाइंड करके रखती है। रूट जो होती है वो मिट्टी को बाइंड करके रखती है, और वहाँ से अगर अपन ने प्लांट को हटा दिया तो क्या हो जाएगी, लूज हो जाएगी मिट्टी, और लूज होने की वजह से क्या होगी, छोटे-छोटे पार्टिकल में कन्वर्ट हो जाएगी और क्या हो जाएगी, सॉइल एरोजन हो जाएगा, ठीक है। तो ये भी किसकी वजह से होता है, डिफॉरेस्टेशन की वजह से। उसके बाद में effect on wild life, wild life पे क्या इफेक्ट होगा, बहुत सारे जो एनिमल्स होते हैं वो कहाँ पे रहते हैं, जंगलों में रहते हैं, तो उनका क्या होगा, रहने का जो जगह है वही क्या हो जाएगी, उनसे छिन जाएगी, ठीक है। तो वो कहाँ जाएंगे फिर, वो सिटीज़ की तरफ मूव करेंगे, है ना। बहुत सारी जगह होता है कि यहाँ तेंदुआ मिला, वहाँ, अ, भालू रोड पे मिला, तो वो किस वजह से होता है, डिफॉरेस्टेशन की वजह से होता है। वहाँ के फॉरेस्ट अपन हटा रहे हैं और वहाँ पे क्या कर रहे हैं, अर्बनाइजेशन कर रहे हैं, तो वो क्या होगा, जंगल, जंगली जो जानवर है, वाइल्ड जो लाइफ है वो कहाँ जाएगी, वहीं तो रहेगी, ठीक है। उसके बाद में effect on recycle of minerals, जो मिनरल्स हैं उनका भी क्या होगा, रिसाइकल नहीं हो, हो पाएगा, है ना। जैसे कि decrease O two concentration in environment, मतलब क्या होगा, ऑक्सीजन की कंसंट्रेशन क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। देखो क्या होगा, जैसे कि अब अपन है, अपन क्या करते हैं, C O, uh, C O two exhale करते हैं और ओ टू इनहेल करते हैं, ठीक है। अगर प्लांट जो होते हैं वो क्या करते हैं, सी ओ टू इनहेल करते हैं और ओ टू एक्सहेल करते हैं फोटोसिंथेसिस के टाइम पे, तो वो क्या होगा, ओ टू नहीं निकालेंगे, ओ टू नहीं आएगी एनवायरनमेंट में, तो क्या होगा, डिसबैलेंस हो जाएगा ना, तो वो भी क्या होगा, इफेक्ट होगा। किसकी वजह से होगा, डिफॉरेस्टेशन की वजह से। और causes global warming, global warming मतलब एवरेज टेम्परेचर है वो क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, है ना। अर्थ का टेम्परेचर बढ़ जाएगा, उसकी वजह से क्या होगा, बहुत ज़्यादा गर्मी महसूस करेंगे, तो वो भी किसकी वजह से होगा, डिफॉरेस्टेशन की वजह से। ट्रांसपीरेशन रेट डिक्रीज, है ना, जो ट्रांसपीरेशन रेट होती है वो, ट्रांसपीरेशन होता कहाँ है, प्लांट्स में होता है, है ना। वाटर का लीव्स में इवोपरेट होके उड़ना क्या होता है, ट्रांसपीरेशन, तो वो भी कहाँ पे होगा, प्लांट्स में। तो प्लांट्स ही नहीं रहेंगे तो क्या होगा, वाटर साइकिल इफेक्ट होगा ना। वाटर ट्रांसपीरेशन मतलब इवेपोरेट होके वाटर का बाहर निकलना, तो वो भी नहीं होगा, तो उसकी वजह से क्या होगा, वाटर साइकिल डैमेज होगी, वाटर साइकिल पे इफेक्ट पड़ेगा, ठीक है। तो ये भी, ये सारे कॉजेज किसके हो जाएंगे, डिफॉरेस्टेशन के। और क्या होंगे, देखो क्लाइमेट चेंज, क्लाइमेट चेंज भी क्या होता है, बहुत बड़ा एक रोल होता है। जो क्लाइमेट चेंज अभी हो रहे हैं वो किस वजह से हो रहे हैं, डिफॉरेस्टेशन की वजह से ही हो रहे हैं। बहुत ज़्यादा बाढ़ का आना, फ्लड का आना, तो वो किस वजह से होता है, किस वजह से होता है, डिफॉरेस्टेशन की वजह से ही होता है, ठीक है। तो देखो concentration of carbon dioxide increase, environment can overall affect the earth temperature. जैसे कि ग्लोबल वार्मिंग, ग्लोबल वार्मिंग में क्या हुआ, एवरेज टेम्परेचर बढ़ गया, तो वो क्या होगा, क्लाइमेट चेंज हो जाएगा, है ना। तो उसकी वजह से क्या होंगे, लैंडस्लाइड होंगे, फ्लड्स होंगे, है ना। ये किसकी वजह से होंगे, क्लाइमेट चेंज की वजह से होंगे। जैसे ये बहुत सारे जो हिली एरिया होता है वहाँ पे क्या होता है, यहाँ की ज़मीन हट के और नीचे गिर जन गिरने लगती है, तो वो क्या, उसे क्या बोलते हैं अपन, लैंडस्लाइड बोलते हैं। और फ्लड जो होती है उसमें क्या होता है, बाढ़ आती है, वो तो सभी ने देख ही रखा है, ठीक है। जो वाटर साइकिल है, है ना, वो भी क्या होगी, डैमेज होगी, है ना। तो ये सारे कॉजेज किस वजह से होंगे, किस वजह से होंगे, ये सारे ही डिफॉरेस्टेशन की वजह से कॉजेज होंगे, ठीक है। इसके बाद में अगला है डेजर्टिफिकेशन। देखो जो प्लांट्स है वो क्या होंगे, धीरे धीरे कट करते जाएंगे तो वो जगह किस में कन्वर्ट होती जाएगी, डेजर्ट में कन्वर्ट हो जाएगी। धीरे धीरे प्लांट वहाँ से हटा दिए जाएंगे तो मिट्टी क्या हो जाएगी, लूज हो जाएगी, और क्या हो जाएगी, डेजर्ट में कन्वर्ट हो जाएगी। तो उसे ही क्या बोलते हैं, डेजर्टिफिकेशन बोलते हैं। क्या, desertification the formation of desert, है ना। डेजर्ट कैसे फॉर्म हो रहा है, धीरे धीरे देखो यहाँ के अपन ने प्लांट हटा दिए तो धीरे धीरे यहाँ की जो सॉइल है वो क्या किस में कन्वर्ट होती जाएगी, छोटे छोटे सैंड पार्टिकल में कन्वर्ट होती जाएगी, और यहाँ पे क्या बन जाएगा, डेजर्ट बन जाएगा। क्या बन जाएगा, डेजर्ट बन जाएगा, ठीक है। तो यही क्या होता है, डेजर्टिफिकेशन होता है, ठीक है। तो आज हमने क्या पढ़ा, सिल्वीकल्चर पढ़ा, इफेक्ट पढ़े, है ना, इम्पोर्टेंस पढ़ी फॉरेस्ट की, और डिफॉरेस्टेशन क्या होता है वो पढ़ा, और डिफॉरेस्टेशन के क्या पढ़े, इफेक्ट पढ़े, ठीक है। तो अगली वीडियो में इससे आगे का लेके आएंगे। आज के लिए इतना ही, थैंक यू।